जो क्वेश्चन है अपने सामने क्या बोल रहा है, a product was marked for sale with a level price at which is 20% discount the printed price. इस लाइन का मतलब समझो क्या बोल रहा है, एक प्रोडक्ट है, ठीक है, एक प्रोडक्ट है पी, इसको क्या किया गया, मार्क किया गया सेल के लिए एट अ लेवल प्राइस, मतलब ये क्या लेवल प्राइस है, जो कि क्या है which is 20% discount at the printed price. मतलब कहीं अगर ये प्रिंटेड प्राइस है तो इस पर कितने का डिस्काउंट मिल रहा है, 20% का डिस्काउंट मिल रहा है, और ये बन गया लेवल प्राइस। लाइन का मतलब समझ में आया क्या बोल रहा है, एक प्रोडक्ट को मार्क्ड किया गया है सेल के लिए with a level price, level price at which is 20% discount of the printed price. Printed price पे 20% डिस्काउंट देने के बाद लेवल प्राइस पे पहुंच रहा है। फिर क्या बोल रहा है, at the time of sale a shopkeeper give additional discount of 10% on the level price. अब वो 10% का डिस्काउंट देता है, किस पे देता है, लेवल प्राइस पे, सेल के टाइम पे। तो पहुंच जाते हैं कहाँ, सेलिंग प्राइस पे। ये आ गया अपना क्या, सेलिंग प्राइस। आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रिंटेड प्राइस पे 20% का डिस्काउंट हुआ लेवल प्राइस, लेवल प्राइस पे 10% का डिस्काउंट हुआ selling price. If a customer bought the product for 468 rupees, then what is the printed price of the product? Printed price बताना, वो भी प्रोडक्ट का प्रिंटेड प्राइस बताना प्रोडक्ट का। तो आप बोलोगे सर बड़ा सिंपल सी चीज़ है। पहला तरीका क्या, रेशियो मेथड लगा लो, दूसरा तरीका क्या, फॉर्मूला लगा लो। तो फॉर्मूला अगर अपन देखें तो फॉर्मूला क्या होता है, सक्सेसिव डिस्काउंट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है। आप बोलो सर दो सक्सेसिव डिस्काउंट है तो इनका फॉर्मूला होगा x plus y plus X Y upon hundred. X और वाई अपने साइन के साथ आएंगे, साइन के साथ आएंगे तो माइनस बीस माइनस दस minus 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 into minus क्या हो जाएगा, प्लस बीस इंटू दस बटे सौ। ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, बीस और दस तीस, ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, तीस में से दो माइनस करेंगे क्या बचेगा, माइनस अट्ठाईस परसेंट। तो कितने का डिस्काउंट मिल रहा है, माइनस अट्ठाईस परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि सौ रुपये का कोई प्रोडक्ट है, इस पे अट्ठाईस का डिस्काउंट मिल रहा है। अगर सौ रुपये के प्रोडक्ट पे ट्वेंटी एट का डिस्काउंट मिल रहा है तो कितने में बिक रहा है, आप बोलो सर सेवेंटी टू में। क्वेश्चन में कितना दे रखा है, सेवेंटी टू की वैल्यू फोर सिक्सटी एट।
इसको काट लो, अठारह चौको बहत्तर, अठारह से ये कट जाएगा, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह छिक्के एक सौ आठ, चार की वैल्यू छब्बीस आ गई, एक की वैल्यू क्या आ जाएगी, चार छिंग चौबीस बचेगा दो, चार पंजे बीस पॉइंट सिक्स पॉइंट फाइव। सौ की वैल्यू क्या हो जाएगी, आप बोलो सर सौ की वैल्यू हो जाएगी छः सौ पचास। ठीक है, ये आंसर हो गया। दूसरा तरीका क्या लगा सकते हैं, दूसरा तरीका रेशो मेथड लगा सकते हैं। रेशो मेथड में क्या होगा, रेशो मेथड में देखो बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटे पाँच का डिस्काउंट मिल रहा है, दस परसेंट का मतलब एक बटे दस का डिस्काउंट मिल रहा है, मतलब पाँच रुपये का सामान कितने में बेचा जा रहा है, चार में, और दस रुपये का सामान कितने में बेचा जा रहा है, नौ में। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, दो से ये कट जाएगा, दो पंजे दस, दो दूनी चार, पच्चीस रुपये का सामान दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, पच्चीस रुपये का सामान कितने में बिक रहा है, अठारह रुपये में बिक रहा है। ठीक है, अठारह की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी चार सौ अड़सठ, चार सौ अड़सठ ही दे रखा है, अठारह से काटो, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह छिक्के एक सौ आठ, एक की वैल्यू क्या आ गई, छब्बीस आ गई, पच्चीस की वैल्यू क्या हो जाएगी, पच्चीस छिक्का डेढ़ सौ की जीरो, पच्चीस दूनी पचास और पंद्रह छः सौ पचास, ये आंसर आ गया। ठीक है, तो मैंने आपको दोनों मेथड बता दिए, इसमें कोई दिक्कत दिक्कत हो तो कमेंट करके पूछ लेना।